इस आ गुज को मैं आइब रिवन दिस इस मनीशा में अधिक्व डिक्पया है तो सबीं जीज बनाने के लिए मैंने यहाँ इस इस आूर नाड़ लम पूर्अ को दिक्दा खेंड हैं पूरूर। है इस दिक्वार बॉप को ब्लॉफ ही कि लेको मैं अपकर करते हैं तो bleach बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है blonder powder और इसे एक bowl में डाल दिया और इसे mix करने के लिए मैंने लिया है 20 volume का developer साथ में लिया है थोड़ा सा face pack आपके पास कोई moisturizer हो face pack हो या massage cream हो तो किसी भी चीज़ को आप mix कर सकते हैं क्योंकि ये वाले bleach हाड होती है बालों के उपर करते हैं तो इसको थोड़ा सा mild बनाने के लिए इसमें कोई भी cream mix कर देते हैं या face pack mix कर देते हैं सबसे पहले यहाँ पे face को clean कर देती हूँ उसके बाद bleach apply करूंगी और बाद में facial भी करने वाली हूँ glow facial lotus का bleach बनाने के लिए blonder powder थोड़ा सा लेना है और इसमें 20 volume जो mix करने के लिए लेंगे वो भी इतना लेंगे कि अच्छे से दोनों mix होके cream like consistency हो जाए बहुत ज़्यादा नहीं लेना है अगर हम हाथों या पैरों पे कर रहे हैं तो थोड़ा सा ज़्यादा ले सकते हैं लेकिन face के उपर थोड़ी सी साथानी रखनी पड़ेगी क्योंकि ये bleach hard होती है bleach करने से पहले अपने client को जरूर पूछ ले या खुद भी देख ले कि उनका skin sensitive है या पहले भी bleach करने से उनके दाने दाने होने लगे या कोई allergy हो रही है कई लोगों के skin पे bleach बिल्कुल भी सूट नहीं करती है तो उनके उपर bleach ना लगाए अगर आपने bleach लगा दी पहले उन्हें कभी दिक्कत नहीं हुई लेकिन इस बार दिक्कत होने लगी है तो जल्दी से वहाँ से remove कर दीजे उसके बाद red dresser से होने लगे है दाने होने लग लगाए एलोविरा जिल भी लगा सकते हैं ठंड़क के लिए लाक्टो कैला माइन लगाएंगे वह भी अच्छा रहता है लेकिन इससे भी जादा हो गया तो किसी कैमिस्ट के सौप से allergy की दोचा टैबलेट लेके उन्हें दे दीजिए 10 मिन तक मैंने bleach को face के उपर रखा उस स्क्रब कर रही हूं स्क्रब चार से पांस मिन तक करूंगी स्क्रब करने से हमारे स्किन से टैनिंग हटती है ब्लैक हेड्स वाइड्स रिमूब होते हैं अनिवन स्किन टोन हो जाते हैं तो वह भी इवन होते हैं आज मैं lotus का glow facial कर रही है तो इसमें four steps है क्लींजर है को क्लीन कर देई हूं इसके बाद मैं मसाज स्टार्ट करूंगी मसाज के steps तो मैंने कई बार आप लोगों के साथ शेयर किये हैं तो आज वीडियो को थोड़ा सा फास्ट रखोंगी क्योंकि आपको भी ना लगे कि बार बार एक ही चीज दिखा रहे हैं 15 मिनट के लिए मैं मैं फेच के उपर मसाज दोंगी तो इसमें से मैंन मैं जो steps है वो शेयर करें आप लोगों के साथ कि अजयर को दोस्तर सा फास्ट बन्हाँ प्रोगों के लिए रहे हैं 16 में चिपाववाबी क्योंकि जोच्ट दोस्तर से लिए बगने क्रिशने के उलेक मैं अरसे पिलसा इसा हैं 16 मैं ना उत्यास्तर वा प्राना के साम्टर्वारावाबी करें 16 मैं फास्ट भीज़ प्र अपने आप से भी कर सकते हैं लेकिन मसाज के सारे स्टेप्स प्रॉपर तरीके से अपने आप से नहीं ले सकते हैं अपने आप से जब हम फेशिल करते हैं तो हमारा ध्यान काम करने के उपर रहता है रिलाक्स बिल्कुल भी नहीं हो पाते हैं आज कल की भाग दोर बड़ी जिंदिगी में हम सभी को मंतली एक फेशिल किसी प्रोफेशनल से जरूर लेना चाहिए इसे हम स्ट्रेस फ्री होते हैं ब्लड सर्कुलेशन इंप्रूव होता है रिंकल्स फाइन लाइन्स कम आते हैं इसकिन पे लाइट बनी रहती है शाइन बनी रहती है एजिंग की वज़े से हमारे स्किन सैग होने लगती है डल पर जाती है आँखों के नीचे गड़े से होने लगते हैं तो ये तो कोई नहीं कह सकता कि हम समय को रोक देंगे लेकिन हाँ अगर हम प्रॉपर फेशिल लेते हैं तो हम लंबे समय तक अपने स्किन को यूधफू पूल रख सकते हैं पूल के स्टेप्स में स्टीम और ब्लाक हेट्स वाइट्स रिमूब करने के स्टेप्स भी आप सामिल कर सकते हैं लेकिन इनके फेस के उपर मुझे कोई नीड नहीं लगी फेस पैक लगा रहें उसमें मैंने हलका सा पानी एड़ किया है क्योंकि ठीक हो रहा था अच्छे से पूरे फेस पे लगा के पंदर मिनट तक छोड़ दूँगी कई फेस पैक ऐसे होते हैं जो जल्दी से सूखते नहीं है उसकी ठीक लेयर लगाई जाती है तो उसे आप टाइम से लगा के और रिमूव कर देंगे इसकी तो मैंने बहुत पतली सी लेयर लगाई है तो जैसे ही सेवी ड्राइ होगा तो मैं इसको पानी के साहरे मसाज करके निकाल दूँगी पैक जब सेमी ड्राइ हो जाए तो उसके उपर वाटरे स्प्रे करेंगे और हलके हाथों से मसाज कर देंगे फिर टिशू से या हैंकी से इस तरह से रिमूब करेंगे तो बहुत ही अच्छे से क्लीन हो जाता है बार बार इसकिन के उपर अगर बिल्कुल भी नहीं लगती है अब मैं संस्क्रीन लगा के फेशल को कम्प्लीट करूंगी तो आज की वीडियो आप लोगों को कैसी लगी अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज ल लगते हैं ब्लीच करने में और 45 मिनिट से लेकर य और तक लगता है फेशल करने में आजकल हड़ एक फेशल किसल में भी अलग-अलग इस्टेप होते हैं तो ज्यादा थे देखके घबडाने की ज़बरत नहीं है किसी में सिरम डाल देते हैं टोन पैक के उस्ले में लिक he